हेलो वेल्कम बैग बच्चो मैं सुनिल पंडे आप सब अपने इस चैनल पंडे सर की क्लास में बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि छासिक्स की गणी प्लेशन 3.4 तो आए शुरू करते हैं जैसा कि हम लोग यहां देख रहे हैं कुल मिला कर आठ सवाल दिये गए हैं यहां हम लोग एक एकर सभी का हाल निकालेंगे तो आए शुरू करते हैं पहला नंबर में दिया हुआ है निम्ण का महतम समापोर तक अभाजी गुननखंड विधी से ग्यात करें तो इसका पहला सवाल है एक यासी और एक सो सत्रा तो सबसे पहले हम एक यासी का अभाजी गुननखंड निकालेंगे जो की होगा तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन गुना तीन और एक सो सत्रा का अभाजी गुननखंड होगा तीन गुना तीन गुना तेरा अब इन दोनों ही संख्याओं में जो समान रूप से अंखा में मिल रहे हैं उसे चिनित कर लेते हैं और वह हमारा सारू गुनन खंड का लाता है तो एक्यासी और एकसो सत्रा का सारू गुनन खंड हुआ तीन गुना तीन और 81 और 170 का महतम समापर तक भी हुआ 3 गुना 3 बराबर 9 यही हमारा जवाब हुआ दूसरे नमबर पर है 18 और 48 तो सबसे पहले हम 18 का अभाजी गुनन खण निकालेंगे जो के हुआ 2 गुना 3 गुना 3 अब हम 48 का अभाजी गुनन खण निकालेंगे जो के हुआ 2 गुना 2 गुना 2 गुना 2 गुना 3 अब दोनों ही संख्याओं में जो समान रूप से अंक मिल रहे हैं उसे चिनहित कर लेते हैं वा हमारा सारु गुनन खण कालाता है तो 18 और 48 का सार गुनंखंड हुआ दो गुना तीन और 18 और 48 का महतम समापर्तक भी होगा दो गुना तीन बराबर छे यही हमारा जवाब हुआ तीसरे नमबर पर है 27 और 63 तो 27 का औभाज गुनंखंड हुआ तीन गुना तीन गुना तीन और 63 का औभाज गुनंखंड हुआ तीन गुना तीन गुना साथ अब दोनों ही संख्याओं में जो समान रुप से अंक मिल रहे हैं उसे चिनित कर लेते हैं जिसे कि हम सारुगुनन खंड काते हैं तो 27 और 63 का सारुगुनन खंड हुआ 3 गुना 3 और महतम समा पर तक हुआ 3 गुना 3 बराबर 9 यही हमारा जवाब हुआ चोथे नमबर का सवाल है 36 और 84 तो सबसे पहले हम 36 का और भाजी गुनन खंड निकालेंगे जो कि हुआ 2 गुना 2 गुना 3 गुना 3 अब हम 84 का और भाजी गुनन खंड निकालेंगे जो कि हुआ 2 गुना 2 गुना 3 गुना 7 अब दोनों ही संख्या में जो समा रूप से अंक मिल रहे हैं उसे चिनहित कर लेते हैं वह हमारा सारुगुनंखंड का अलाया तो 8684 का सारुगुनंखंड हुआ 2 गुना 2 गुना 3 और इस परकार 8684 का महातम समापर्थक हुआ 2 गुना 2 गुना 3 बरावर 12 यह हमारा जवाब हुआ पांच में नमबर पर है 70, 140 और 210 तो 70 का अभाजी गुनंखंड हुआ 2 गुना 5 गुना 7 और 140 का अभाजी गुनंखंड हुआ 2 गुना 2 गुना 5 गुना 7 और 210 का अभाजी गुनंखंड हुआ 2 गुना 3 गुना 5 गुना 7 अब तिनों ही संख्याओं में जो समाद उपसंख मिल रहे हैं उसे चिनहित कर लेते हैं वह ही हमारा सारु गुनंखंड का लाया तो 70, 140 और 210 का सारु गुनंखंड हुआ 2 गुना 5 गुना 7 और यही हमारा मातम समा पर्तक होगा तो 70, 140 और 210 का मातम समा पर्तक हुआ 2 गुना 5 गुना 7 बराबर हुए 70 यही हमारा जवाब हुआ चठे नुमबर पर है 12, 45 और 75 तो सब सब कहले हम 12 का अभाज गुनन खड़ निकालते हैं जो कि हुआ 2, गुना 2, गुना 3 अभ 45 का अभाज गुनन खड़ निकालते हैं जो कि हुआ 2, तीन, गुना 3, गुना 5 अभ 75 का अभाज गुनन खड़ निकालते हैं जो कि हुआ 3, गुना 5, गुना 5 अभ तिनों ही संख्या में जो समान रूप से अंक मिल रहे हैं वो है 3 अता 12, 45 और 75 का सारु गुनन खड़ हुआ 3 और महतम समापर तक भी होगा 3 यही हमारा जवाब हुआ साथवे नमबर का सवाल है 120, 144 और 204 तो सब सब पहले हम 120 का अभाज गुनन खड़ निकालते हैं जो कि हुआ 2, गुना 2, गुना 2, गुना 3, गुना 5 अब हम 144 का अभाज गुनन खड़ निकालते हैं जो कि हुआ 2, गुना 2, गुना 2, गुना 2, गुना 3, गुना 3 और 204 का अभाज गुनन खड़ हुआ 2, गुना 2, गुना 3, गुना 17 अब तिनों ही संख्याओं में जो समान रुप से अंक मिल रहे हैं उसे चिनहित कर लेते हैं वो हमारा सारु गुनन खड़ का अलाया तो 120, 144 और 204 का सारु गुनन खड़ हुआ 2, गुना 2, गुना 3 और इस परकार 120, 144 और 204 का महतन समापर्तक भीवआ 2, गुना 2, गुना 3, बराबर 12 यही हमारा ज़वा आठवे नंबर का सवाल है 106, 169 और 265 तो सबसे पहले 106 का अभाजी गुनन खड़ निकाल लेते हैं जो कि हुआ 2, गुना 3, पन अब 169 का अभाजी गुनन खड़ निकाल लेते हैं जो कि हुआ 3, गुना 3, पन अब हम 265 का अभाजी गुनन खड़ निकाल लेते हैं जो कि हुआ 5, गुना 3, पन अब तिनों ही संख्याओं में जो समारूप से अंक मिल रहे हैं उसे चिनित कर लेते हैं वही हमारा सारुगुनन खंड का अलाया तो 106, 169 और 265 का सारुगुनन खंड हुआ तिरेपन और महतन समापर्तक भी हुआ तिरेपन यही हमारा जवाब हुआ नवे नमबर पर है 625, 3125, 15625 तो सबसे पहले हम 625 का अभाजी गुनन खंड लिखते हैं जो कि हुआ पाच, गुना पाच, गुना पाच, गुना पाच अब 3125 का अभाजी गुनन खंड लिखते हैं जो कि हुआ पाच, गुना पाच, गुना पाच, गुना पाच, गुना पाच अब हम 15625 का अभाजी गुनन खंड लिखते हैं जो कि हुआ पाज गुना पाज गुना पाज गुना पाज गुना पाज गुना पाज अब तिनों ही संख्याओं में जो समारूप संख मिल रहे हैं उसे हम चिनहित कर लेते हैं वह हमारा सारु गुनां खंड का लाया तो 625, 3125 और 15625 का सारु गुनां खंड हुआ पाँच, गुना पाँच, गुना पाँच, गुना पाँच और इस परकार 625, 3125 और 15625 का महतम समापर्तक हुआ पाँच गुना पाँच गुना पाँच गुना पाँच बराबद छे सो पचीश यही हमारा जवाब हुआ आईए अब दूसरे नमबर का सवाल देखते हैं निम्न का महतम समापर तक भाग विधी से ग्याब करें तो पहला नमबर में है तीन सो और चार सो पचास तो सबसे पहले हम तीन सो से चार सो पचास को भाग देते हैं तो सेस बजता है एक सो पचास अब उस एक सो पचास से तीन सो को भाग देते हैं तो दो बार में यह पूरा पूरा करता है और सेस जीरो हो जाता है तो तीन सो और चार सो पचास का महतम समापर तक हुआ 150 यही हमारा जवाब हुआ दूसरे नंबर पर है 442 और 1261 तो सबसे पहले हम 442 से 1261 को भाग देते हैं तो 6 बज़ता है 377 अब 377 से 442 को भाग देते हैं तो 6 बज़ता है 65 अब इस 65 से 357 को भाग देते हैं तो 6 बज़ता है 52 और इस 52 से जब 65 को भाग देते हैं तो 6 बज़ता है 13 अब इस 13 से जब 52 को भाग देते हैं तो 6 0 हो जाता है तो 442 और 1261 का महतम समापरतक हुआ 13 यही हमारा जवाब हुआ तीसरे नमबर पर है 252 और 576 तो सबसे पहले हम 252 से 576 को भाग देंगे तो 6 बचा 72 अब इस 72 से 252 को भाग देंगे तो 6 बचा 36 और जब 36 से 72 को भाग देंगे तो 6 बचेगा 0 तो 252 और 576 का महतम समा परतक हुआ 36 यही हमारा जवाब हुआ चोथे नमबर पर है 935 और 1320 तो सबसे पहले हम 935 से 1320 को भाग देंगे और 6 बचेगा 380 अब 380 से 935 को भाग देंगे तो 6 बचेगा 165 अब 165 से 380 को भाग देंगे तो 6 बचेगा 55 और जब 55 से 165 को भाग देंगे तो 6 बचेगा सुने तो इस परकार 935 और 1320 का मातम समा पर तक हुआ 255 यही हमारा जवाब हुआ पांचमे नमबर का सवाल है 1624, 522 और 1276 तो सबसे पहले हम 522 से 1624 को भाग देते हैं तो 6 बचता है 232 अब 232 से 522 को भाग देते हैं तो 6 बचता है 58 और 58 से जब 232 को भाग देते हैं तो 6 बचता है सुने अब इस 58 से 1200 को भाग देते हैं तो यह 28 बार में पूरा-पूरा कर जाता है और 6 जीरो बज़ता है तो 1624, 522 और 1276 का महतम समा परतक हुआ 58 यही हमारा जवाब हुआ छटे नमबर का सवाल है 2241, 8217 और 747 तो सबसे पहले हम 2241 से 8217 को भाग देते हैं तो 6 बज़ता है 1494 अब 1494 से 2241 को भाग देते हैं तो 6 बज़ता है 747 और जब 747 से 1494 को भाग देते हैं तो 6 बज़ता है सुन्ये अब उस 747 से हम 747 को भाग देते हैं तो एक बार में यह पूरा-पूरा कर जाता है और 6 बज़ता है सुन्ये तो इस परकार 2241, 8217 और 747 का महतम समा परतक हुआ 747 यही हमारा जवाब हुआ अब तिसरे नमबर का सवाल को देखते हैं 65610 विभाज्य है 27 से तो 65610 की दो निकर्टम संख्याएं ग्याद करें जो 27 से विभाज्य हो तो इसके लिए हम 65610 में एक बार 27 को जोड़ देते हैं और एक बार 65610 में 27 को घटा देते हैं इस परकार हमें उसके निकर्टम दो संख्याएं प्राप्त हो जाती हैं जो कि हुआ 65630 और 65583 यही हमारा जवाब हुआ चौथे नमबर का सवाल है कि नहीं दो कर्मागत संख्याओं का महतम समापर तक क्या होगा तो इसके लिए हम मान लेते हैं कि दो कर्मागत संख्याओं 27 और 28 हैं तो जब 27 से 28 को भाग देते हैं तो सेस बजता है एक और एक से जब 27 को भाग देते हैं तो 27 बार में यह पुरा-पुरा कड जाता है तो इस परकार दो कर्मागत संख्याओ 27 और 28 का महतम समापर तक एक हुआ तो ध्यान रखेंगे कि कि नहीं कर्मागत संख्याओं का महतम समापर तक हमेशा एक होगा यही हमारा जवाब हुआ पांचवे नमबर पर है दो छोटे टेंकरों में क्रम सब 85 और 68 लिटर पिट्रॉल आता है उस मापने वाले बर्तन की आधितम धारिता ग्याद करे जिससे परतेक टेंकर का पिट्रॉल पूरा-पूरा मापा जा सके तो सबसे पहले हम 85 और 68 का महतम समा परतक लिखालते हैं इसके लिए हम 85 से 85 को भाग देते हैं तो सेस बज़ता है 17 और 17 से जब अरशट को भाग देते हैं तो चार बारे में यह पूरा-पूरा कर जाता है और सेस बज़ता है 0 तो 85 और 68 का महतम समा परतक हुआ 17 तो इस परकार बरतन की अधितम धारता हुई 17 लिटर यही हमारा जवाब हुआ छठे नमबर का सवाल है वह बड़ी से बड़ी संख्या ग्याद करें जिससे 389, 436 और 542 को भाग देने पर करम सह 4, 7 और 3 सेस बचे तो इसका जवाब निकालने के लिए हम सबसे पहले दिये गए संख्या में से उसके सेस वाले अंग को घटा देते हैं जैसे कि 389 में से 4 को घटाए तो हुआ 380 436 में से 7 को घटाए तो हुआ 429 और 542 में से 3 को घटाए तो हुआ 549 अब इस तीनों ही संख्याओं का हम महत्मस समापर तक निकालेंगे तो 380 से जब हम 429 को भाग देते हैं तो 6 बचता है 44 और जब 44 से 380 को भाग देते हैं तो 6 बचता है 33 और जब 33 से 44 को भाग देते हैं तो 6 बचता है 11 और जब 11 से 33 को भाग देते हैं तो 6 बजता है 0 अब 11 से जब 549 को भाग देते हैं तो 49 बार में यह पूरा-पूरा कड़ जाता है तो 350 से 429 और 549 का महतम समा पर तक हुआ 11 और यही हमारा जवाब हुआ तो 11 से जब हम 399 से 436 और 549 को भाग देंगे तो क्रम सा 4, 7 और 3 सेश बचेंगे सातवे नमबर का सवाल है एक बिद्याले की कच्छा में 6, 7 और 8 में क्रम सा 220, 116 और 132 छात्र हैं इनके बराबर बराबर बच्चे के समोह में अधिक से अधिक कितने चात्र होंगे तो इसके लिए हम 220, 116 और 132 का महतम समा पर तक जात करेंगे तो सबसे पहले हम 116 से 132 को भाग देते हैं तो 6 बजता है 16 और 16 से जब 116 को भाग देते हैं तो 6 बजता है 4 और जब 4 से 16 को भाग देते हैं तो 6 बजता है सुनने अब 4 से 220 को भाग देते हैं तो यह पच्पन बार में पूरा-पूरा कट जाता है तो इस परकार इनके बराबर बराबर बच्चे के समूह में अधिक से अधिक जो छात्र होंगे वह होगा चार छात्र यही हमारा जवाब हुआ अगला सवाल है आठवे नमबर का एक आयताकार फर्स की लंबाई 20 मीटर 16 सेंटिमीटर है और चोड़ा आई 15 मीटर 60 सेंटिमीटर है इसको समान वर्गा का टाई लगा कर पक्का करना है याद करें कि इसके लिए कम से कम कितने टाई चाहिए तो सबसे पहले हम फर्स का छेतर फल निकाल लेते हैं और उसके बाद उसे उसके चोड़ाई से भाग देते हैं 1560 से तो हमें जो अंग प्राप्त होता है वह है 2016 तो टाईल की संख्या हुई 2016 यही हमारा जवाब हुआ तो आप सो को मारे प्रयास कैसा लगा हमें जरूर कमेंट कर बता है हमारे इस चैनल पांडे सर्गी क्लास को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाए ताकि आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे दूसरों के साथ इस टेर करें और हाँ करना हमारे मेनत का फाल है धन्यवाद थैंक यू